हेलो बच्चों, आज हम क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का एक चैप्टर उठा रहे हैं, कैपेसिटर्स एंड डायइलेक्ट्रिक, संधारित्र तथा परावैद्युत। देखिए, सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं कि conductor क्या होता है, चालक। आपने चालक, अचालक, अर्धचालक, conductor, Insulator और सेमीकंडक्टर पढ़ा होगा। सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं कि कंडक्टर्स क्या होते हैं। कंडक्टर्स, मैं बस conductor के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, मैं conductor चालक के बारे में बात कर रहा हूं, जिसको कि आप हिंदी में चालक वर्ड के नाम से जानते हैं। ठीक है, आपको लग रहेगा वो तो ड्राइवर होता है, वो फिजिक्स की भाषा में मैं बात कर रहा हूं। देखिए, conductor का मतलब होता है जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करे या जो हीट को कंडक्ट करे। तो जो सब्सटेंस इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करते हैं, यानी उनके इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो फ्री होते हैं, और जब हम एक इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं, एक वैद्युत क्षेत्र लगाते हैं, तो इलेक्ट्रॉन एक दिशा में चलना शुरू कर देते हैं और करंट फ्लो होना शुरू हो जाती है। तो जो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करें उनको हम कंडक्टर्स कहते हैं, और जो नहीं करते हैं इलेक्ट्रिसिटी को उनको हम Insulator कहते हैं। Insulator जिसको कि अचालक कहते हैं, ठीक है, या डायरेक्ट्रिक भी कहते हैं उनको, ठीक है। तो ये तो हो गया जाकर के conductor और Insulator होते क्या हैं। अब एक कंसेप्ट हम बताने जा रहे हैं कि कोई भी conductor conductor कब होता है और Insulator कब होता है। देखिए, ये चैप्टर नोट कर लीजिएगा, जो चैप्टर होना है। देखिए, आप जानते हैं कोई भी जो एटम होता है उसमें एक न्यूक्लियस होता है पॉजिटिव, ठीक है, और उसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाया करते हैं। ये आपको केमिस्ट्री में पढ़ाया गया और फिजिक्स का भी कंसेप्ट है ये। इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर चक्कर लगाया करते हैं। अब इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच में एक फोर्स लगता है, इलेक्ट्रिक फोर्स, जिससे ये न्यूक्लियस के साथ बंधे रहते हैं। अब हमने एक इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर लगाया, यहां पर पॉजिटिव एक चार्ज दिया, यहां पर निगेटिव चार्ज दिया, और इलेक्ट्रिक फील्ड कहां से कहां जाता है, आपने चैप्टर वन में पढ़ा है कि प्लस से माइनस की ओर, प्लस से दूर माइनस की ओर। ये इलेक्ट्रिक फील्ड हमने लगाया। ये इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रॉन से क्या कहेगा कि वो इधर की ओर चलना शुरू करे, यानी अपने न्यूक्लियस को छोड़ दें और इस डायरेक्शन में चलना शुरू करें। लेकिन ये अपने न्यूक्लियस को नहीं छोड़ता। क्यों? क्योंकि जो इलेक्ट्रिक फील्ड फोर्स लगाता है, इलेक्ट्रिक फील्ड अगर ई मान लें और इसका चार्ज या इलेक्ट्रॉन का चार्ज ई मान लें, तो फोर्स कितना लगता है, ई इंटू ई, ये पढ़ा है आपने। तो ये फोर्स इतना ज्यादा हो कि वो न्यूक्लियस को छोड़ दे तो वो इलेक्ट्रिक जो है फ्लो कराएगा, अदरवाइज ये इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ नहीं जाएगा।
तो जो अपने न्यूक्लियस के साथ बंधे रहते हैं <clears throat> वो कहलाते हैं बाउंड बाउंड चार्ज। उन्हें हम क्या कहेंगे? बाउंड चार्ज कहेंगे। बाउंड चार्ज, जिसको हिंदी में कहते हैं बद्ध आवेश। बद्ध आवेश, ये बाउंड चार्ज होते हैं। मतलब हमने कहा चलो चले घर छोड़ दो, चलो घूम आते हैं हल्के, आपने कहा नहीं भाई घर में गार्जियन है वो डांटेंगे, हम नहीं जा पाएंगे, तो आप बाउंड हैं गार्जियन के साथ, आप बाउंड हैं उस न्यूक्लियस के साथ। तो ये जो बाउंड चार्ज होते हैं जिनका न्यूक्लियस के साथ, नाभिक के साथ इतना ज़्यादा फोर्स लगता है कि वो इस इलेक्ट्रिक फील्ड के हिसाब से नहीं चल पाते, वे इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं कराते, वो होते हैं Insulator. ठीक है, अब मान लिया ये न्यूक्लियस एक बहुत सारे इलेक्ट्रॉन इसमें हैं, ये सेकेंड ऑर्बिट है, इसके बाद थर्ड ऑर्बिट होगी। अब जैसे जैसे ऑर्बिट बढ़ती जाएगी वैसे वैसे न्यूक्लियस के साथ जो इलेक्ट्रॉन का फोर्स है वो कम होता जाएगा। भाई मान लिया इलेक्ट्रॉन है इस प्रकार से पॉजिटिव चार्ज है, ये इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं अलग अलग ऑर्बिट में, और जो दूर ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है उसकी न्यूक्लियस के साथ फोर्स बहुत कम है, तो जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड लगाते हैं वैसे वो इस इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ बाहर निकल जाते हैं और वो फ्री होते हैं। जैसे आप बहुत दूर कहीं रहते हो और आपका घर से इतना कंट्रोल नहीं होता है तो आप कहीं भी चले जाते हैं, कहाँ गए थे, घूमने गए थे, काम खत्म, तो आप फ्री हैं, you are free. तो वो फ्री इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। वही जो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराते हैं। तो जिस एटम में फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कराते हैं, उन्हें हम कहते हैं conductor. और जिसके इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं होते, न्यूक्लियस के साथ बहुत ज़्यादा फोर्स उसमें लगता है, उन्हें बाउंड चार्ज कहते हैं। वो बाउंड इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो बद्ध इलेक्ट्रॉन होते हैं और वो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं कराते, वो इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ आवारा तरीके से नहीं घूमते, तो वो Insulator होते हैं, वही डायइलेक्ट्रिक होते हैं। ठीक है, ये तो बात हुई जाकर के कि conductor क्या होता है और कैसे ये इलेक्ट्रॉन चलते हैं। अब हम बात करते हैं, ये बताइए, देखो चैप्टर का मतलब क्या है वो बात की बात है। किसी भी conductor को चार्ज कितना किया जा सकता है? चार्ज करने का मतलब होता है उसको इलेक्ट्रॉन दे देना या उससे इलेक्ट्रॉन छीन लेना, दो चीजें हैं। आपको पहले चैप्टर में पढ़ाया गया होगा, आप देखेंगे उसमें अगर पढ़ा हुआ आपने कि अगर आप दो बॉडी को ऐसे रगड़ते हैं तो एक से इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन में जाते हैं, एक से एक से इलेक्ट्रॉन दूसरी बॉडी में जाते हैं या दूसरी से इलेक्ट्रॉन पहली बॉडी में जाते हैं। तो जिसके पास इलेक्ट्रॉन चले गए तो वो निगेटिव चार्ज ऋणात्मक हो जाता है, और जिससे इलेक्ट्रॉन गए वो पॉजिटिव चार्ज। तो हम किसी एटम को, किसी conductor को कितना चार्ज दे सकते हैं, इसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं। ठीक है, और चार्ज देने से क्या-क्या दिक्कतें आती हैं, उसमें चेंज क्या होता है और किस स्थिति में हम उसको चार्ज आगे नहीं दे सकते। देखिए ध्यान से, अब मान लिया कोई conductor है, मैं जनरल एक एग्जांपल लेता हूं, ये एक conductor है, ये कंडक्टिंग प्लेट है पूरी, ठीक है। हमने इस शुरुआत में इसमें जितने इलेक्ट्रॉन थे उतने ही प्रोटॉन थे, ये न्यूट्रल थी। हमने इसमें एक इलेक्ट्रॉन दिया या एक पॉजिटिव चार्ज दिया, ये पॉजिटिव चार्ज कहां पर इसके, इसकी बाउंड्री पे रिसाइड करेगा, ये पॉजिटिव चार्ज यहां आ गया, एक हमने दिया। फिर हमने दूसरा पॉजिटिव चार्ज दिया तो दो हो गए, तीसरा दिया तीन हो गए, चौथा दिया चार हो गए, पांचवा दिया पांच हो गए। अब हो क्या रहा है इसमें, देखिए जब आप एक पॉजिटिव चार्ज देते हो और जब दूसरा पॉजिटिव चार्ज इसको देते हो तो इन दोनों के बीच फोर्स कैसा लगता है, रिपल्सन। अब जरा समझिएगा, ये पहला वाला चार्ज पहले से यहां बैठा हुआ है और दूसरा पॉजिटिव चार्ज आएगा तो पहला वाला चार्ज क्या उसको welcome करेगा? नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि उसका चार्ज सेम है, दोनों में रिपल्सन लगेगा। ये इसको किक करने की कोशिश करेगा कि आप बाहर निकल जाओ, ये बाहर निकलने वाला नहीं है, ये भी बहुत जिद्दी है, ये कहेगा हम तो यहीं रहेंगे। तो इनमें रिपल्सन भी लगेगा और इनको यहीं रहना है तो थोड़ा खिसक जाएगा। बोले ठीक है तुमको आना आओ, हम खिसके जा रहे हैं। ये यहाँ खिसक खिसक के आ गया। अब ये भाई साहब खिसक करके यहां से यहां आ गए। हमने और एक पॉजिटिव चार्ज दिया, अब और रिपल्सन इनमें भी इनमें भी, ये खिसक के यहां आ गए। हमने और एक पॉजिटिव चार्ज दिया, ये खिसक के यहां आ गए। अल्टीमेटली खिसक खिसक के कहां चले जाएंगे, इसके सरफेस पर। इसीलिए conductor में जब चार्ज देते हैं तो सरफेस से रिसाइड करता है, क्योंकि अंदर उनमें लड़ाई होती है, रिपल्सन होता है, तो दूर दूर भागते हैं, और दूर दूर भागने में कितना दूर भागेंगे, उसकी बाउंड्री पे। अब दूसरी बात देखिएगा, जब आप पॉजिटिव चार्ज दूसरा देते हैं तो इसे अपनी पोजीशन मेंटेन करने के लिए एक वर्क करना पड़ता है। ऐसे बिल्कुल खड़ा रहता है कि दूसरा पॉजिटिव चार्ज धक्का न मार दे हमको, तो वर्क करेगा तो उसकी पोटेंशियल बढ़ेगा। तो जब चार्ज देते हैं तो इसका क्या बढ़ता है, पोटेंशियल बढ़ता है। तो किसी चार्ज, किसी conductor को चार्ज देने पर उसका पोटेंशियल राइज करता है, ये पहली बात। अब प्रश्न ये उठता है कि आप चार्ज कितना दे सकते हैं। देखिए ध्यान से, ये conductor है, हमने जब कोई पॉजिटिव चार्ज दिया इसको तो इसमें एक्शन क्या हुआ। देखिए ये पॉजिटिव चार्ज कहां पे आ गया, इसकी बाउंड्री पे आ गया। चारों तरफ एयर मॉलिक्यूल थे, यहां पर एक एयर मॉलिक्यूल इसके पड़ोस में बिल्कुल है, उसके न्यूक्लियस में पॉजिटिव चार्ज है और उस एयर मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर घूम रहा है। अब इस पॉजिटिव चार्ज और इस इलेक्ट्रॉन के बीच फोर्स कैसा लगेगा, अट्रैक्शन लगेगा। ये पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, इस इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचने की कोशिश करेगा, आ जाओ भाई, क्योंकि इसमें अट्रैक्शन लग रहा है। लेकिन ये जो इलेक्ट्रॉन है ना एयर का, वो अपने न्यूक्लियस के साथ बना हुआ है, क्योंकि न्यूक्लियस कैसा चार्ज है, पॉजिटिव चार्ज, तो ये इसकी तरफ नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि पॉजिटिव चार्ज और इलेक्ट्रॉन के बीच फोर्स तो लग रहा है, लेकिन वो फोर्स इस न्यूक्लियस के फोर्स से कम लग रहा है, तो ये नहीं आएगा इसमें। अब हमने दूसरा पॉजिटिव चार्ज दिया और एक दिया, तो और स्ट्रांग फोर्स लगा।
अब ज्यादा फोर्स इस पे लग रहा है क्योंकि दो चार्ज हो गए यहाँ पर। अभी भी ये जो इलेक्ट्रॉन है वो अपने पेरेंट एटम, इसको पेरेंट एटम कहते हैं, जिस एटम का चक्कर लगाते हैं इलेक्ट्रॉन वो उसका पेरेंट एटम होता है, अपने पेरेंट्स को छोड़ के नहीं आता है। हमने तीन चार्ज पॉजिटिव चार्ज दिए, चार दिए, पांच दिए, छह दिए, सात दिए, आठ दिए, नौ दिए, और जैसे जैसे हम पॉजिटिव चार्ज देते जा रहे हैं वैसे वैसे हो क्या रहा है, इसका पोटेंशियल बढ़ रहा है, इसका विभव बढ़ रहा है। हमने इसमें 50 चार्ज दिया और 50 चार्ज देने के बाद हम कहीं से इसकी रीडिंग भी लेते जा रहे हैं कि हमने 50 चार्ज दिया या यूं कहिए 50 वोल्ट पोटेंशियल बढ़ाया, ये कह दीजिए, मतलब एक एग्जांपल मैं दे रहा हूं कि हर एक चार्ज में एक वोल्ट इसका पोटेंशियल बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है? जब दूसरा चार्ज आएगा तो पहले वाले और दूसरे वाले के बीच में एक रिपल्सन फोर्स लगेगा और वो दोनों अपनी पोजीशन मेंटेन रखने के लिए एक दूसरे से तन के बैठेंगे, ज्यादा एनर्जी उनके अंदर आएगी, आनी पड़ेगी, अदरवाइज खिसक जाना पड़ेगा। भाई कोई जबरदस्ती सीट में आपके बैठा हुआ और आप कहते हैं हम बैठने नहीं देंगे, वो कहते हैं हम बैठेंगे, तो करना क्या पड़ेगा, आपको भी अपनी सीट पकड़ के बैठनी पड़ेगी। वो दोनों में रिपल्सन भी और सीट भी नहीं छोड़ सकते, ठीक है, तो मजबूरी में एनर्जी बढ़ेगी तो उसका पोटेंशियल बढ़ रहा है। हमने 50 चार्ज दिए लेकिन ये इलेक्ट्रॉन बंदा छोड़ के नहीं आया क्योंकि इसका न्यूक्लियस साथ फोर्स लग रहा है। अब मैंने जैसे 51 चार्ज दिया, इसका पोटेंशियल 51 वोल्ट होना चाहिए था, लेकिन हमने इसको मेजर किया, इसका पोटेंशियल 50 ही आया। इसका मतलब या तो मैंने जो चार्ज दिया गलती हो गई हमसे मेजरमेंट करने में, कुछ तो गलती हुई है। हमने एक और दिया 52, फिर रीडिंग किया, वैल्यू 50 ही आई। हमने 53 दिया, वैल्यू 50 ही आई। इसका मतलब चार्ज तो हम देते जा रहे हैं लेकिन अब इसका पोटेंशियल नहीं बढ़ रहा है या इसका चार्ज 50 ही रह रहा है, जबकि हम लगातार पॉजिटिव चार्ज उसको देते जा रहे हैं। तो गलती कहाँ हो रही है? चार्ज देने में गलती तो नहीं हुई, एक बार हुई थी, हमने चेक किया, हो सकता है गलती से हम रीडिंग लेने में दिक्कत हो गई हो, तो एक पॉजिटिव चार्ज और दिया तब भी 50 वैल्यू आ रही है। तो हमने देखा हो रहा है कि जब 50 वोल्ट तक इसका पोटेंशियल बढ़ा तो इसमें इतनी ताकत आ गई कि ये इस इलेक्ट्रॉन को बहुत तेजी, तेजी से अपनी ओर खींच रहा था, और जैसे 51 हमने इसका पोटेंशियल किया, पॉजिटिव पोटेंशियल, वैसे ही इसमें इतनी ताकत आ गई कि इसके न्यूक्लियस का फोर्स कम हो गया और ये इलेक्ट्रॉन आकर के किसी पॉजिटिव चार्ज के साथ मिल गया। अब उसको न्यूट्रल कर दिया, तो हमने 51 दिया था, अब इस इलेक्ट्रॉन ने इस पॉजिटिव के साथ मिलकर इसको न्यूट्रल कर दिया, तो बचा कितना, 50। हमने 52 दिया, फिर ये एक इलेक्ट्रॉन छूट के आया, 53 दिया, इधर से एक इलेक्ट्रॉन आया, 54 दिया, इधर से एक इलेक्ट्रॉन आया। तो अब 50 के बाद जितना भी इलेक्ट्रॉन हम देते रहते हैं, जितना ही पॉजिटिव चार्ज देते रहते हैं, वो पूरा न्यूट्रलाइज होता रहता है, यानी आसपास की जो एयर है वो आयनाइज हो जाती है। जैसे तो नॉन conductor है, एयर मॉलिक्यूल अपने न्यूक्लियस के साथ जुड़े हुए हैं, लेकिन वो आयनाइज होते रहते हैं, इसके बाद आप चार्ज नहीं दे सकते। तो एक पॉइंट आपके दिमाग में आ गया कि मैं किसी conductor को जब चार्ज देता हूं, अब यहां से बात समझिएगा, ये तो एक एग्जाम्पल था, जब मैं किसी conductor को चार्ज देता हूं तो पहली बात, चार्ज उसके बाउंड्री पे रिसाइड करता है, उसके आउटर सरफेस पे करता है, पहली बात। दूसरी बात, जैसे जैसे हम इसको चार्ज बढ़ाते जाते हैं और ज़्यादा देते चार्ज जाते हैं, उसका पोटेंशियल बढ़ता है, उसका विभव बढ़ता है। क्यों बढ़ता है मैंने बता दिया। और एक निश्चित विभव के बाद, एक निश्चित पोटेंशियल के बाद हम उसको चार्ज नहीं दे सकते। अब मेरे पास एक कंडीशन है कि इस conductor को चार्ज दे सकते हैं जब तक इसका विभव एक लिमिट के बाद बढ़ना बंद न हो जाए। इसके बाद अगर ज़्यादा देंगे तो ये अगल बगल के एयर को आयनाइज कर देगा और इसके बाद ये चार्ज नहीं हो सकता। ठीक है, अब उसके लिए हमारे पास क्या चारा है वो बाद में बात करेंगे। अब हम बात करने जा रहे हैं इलेक्ट्रिक capacitance की। ये केवल कॉन्सेप्ट था, इसका एक्सरसाइज इस चैप्टर से मतलब केवल इतना है कि आप ये समझ लें कि एक निश्चित पोटेंशियल के बाद आप किसी conductor को चार्ज नहीं कर सकते। अब आते हैं इलेक्ट्रिकल capacitance क्या होता है। इलेक्ट्रिकल capacitance, इलेक्ट्रिकल capacitance वैद्युत धारिता, वैद्युत धारिता। Capacitance का मतलब कैपेसिटी से है, धारिता का मतलब धारण करने से है। कोई भी conductor कितना चार्ज, कितनी कैपेसिटी उसमें चार्ज स्टोर करने की है, वो उसका capacitance कहलाता है। ये फिजिकल डेफिनेशन है। देखो डेफिनेशन दो प्रकार की होती है, एक फिजिक्स की भाषा में होती है कि फिजिक्स उस capacitance को क्या समझती है। तो किसी भी conductor की चार्ज होल्ड करने की कैपेसिटी या how much charge any conductor can hold, that is known as capacitance. ठीक है, होता क्या है, ये कह रहे हैं when you give charge to any conductor its potential rises, as we increase the charge potential also increases. जैसे जैसे चार्ज बढ़ाते हैं पोटेंशियल भी बढ़ता है। तो we can say charge is proportionate to potential. क्यों बढ़ता है मैं समझा चुका हूं। Charge is proportionate to potential, और जब Q is equal to करेंगे तो एक कांस्टेंट आएगा C into V, C is equal to Q upon V, where C is what? C is a constant. इसी को हम capacitance कहते हैं। क्या कहते हैं? Capacitance of conductor, उस conductor की धारिता कहते हैं, इसको कहते हैं धारिता, धारिता। तो आपने डेफिनेशन क्या दी, ये तो समझाने की कोशिश की। डेफिनेशन क्या दी कि when we give charge to any conductor its potential rises, the ratio of the charge given to the potential rise is known as capacitance of the conductor. किसी conductor को दिया गया चार्ज और उसमें होने वाले पोटेंशियल राइज का जो रेशियो होता है that is known as C। यानी C is equal to आपने क्या देखा, Q अपान V। अगर मैं कहूं इसकी यूनिट क्या होगी, तो Q की यूनिट आपने पढ़ा है कूलाम होती है और V की यूनिट क्या होती है, वोल्ट। तो इसकी यूनिट क्या होगी, कूलाम पर वोल्ट, या एक शॉर्ट में यूनिट होती है फैरेड।
F A R A D farad होती है। इंग्लिश जो इस वर्डिंग्स हैं, हिंदी वालों को भी फैरड ही याद करना पड़ेगा और कूलाम पर वोल्ट ही याद करना पड़ेगा, तो ये इसकी यूनिट होती है, ठीक है। अब अगर इसकी डायमेंशन निकालना चाहें, विमा निकालना चाहें, तो डायमेंशन 11th में आप पढ़ चुके हैं, इसकी डायमेंशन आप निकाल लेंगे। जब 11th में पढ़ाया जाता है तो वहां बताया जाता है कि 12th क्लास में आप इसको पढ़ेंगे तब ये फार्मूला वहां आएगा। वहां तो डायमेंशन पढ़ चुके थे, लेकिन अब फिलहाल आप यहां से कर सकते हैं। और अगर निकालना ही चाहते हैं तो Q बराबर क्या होता है, I T। तो I की क्या होती है, एम्पियर, और T की क्या होती है, सेकंड, और V बराबर क्या होता है, W इंटू Q, क्योंकि V की डेफिनेशन आपने क्या, W upon Q, joule पर कूलाम, तो W जूल और Q क्या हो गया, I T। तो जब यहां C में रखेंगे, Q को I T लिखेंगे और V को W अपान Q लिखेंगे, Q ऊपर ले जाओ तो आ जाएगा आपका Q ही लिखा रहने दो भी, तो हो जाएगा Q square upon W। Q हो गया I T का स्क्वायर अपान W। I की डायमेंशन क्या पढ़ी आपने, एम्पियर A, T की स्क्वायर हो जाएगा T की T स्क्वायर, और W की क्या होती है, M L square T inverse two. इसको ऊपर ले जाओ सबको, यहां रख रहा हूं, तो M ऊपर जाएगा तो M इनवर्स वन आएगा, L स्क्वायर ऊपर जाएगा तो L इनवर्स टू आएगा, T ऊपर जाएगा तो T टू पावर फोर आएगा, और A स्क्वायर पहले से लिखा हुआ है। ये डायमेंशन आएगी, देखिए यही है M inverse L inverse two E T power four A square. हाँ, ये आपकी C की डायमेंशन है। तो इसको कहते हैं capacitance, वैद्युत धारिता, ठीक है। अब बात करते हैं capacitance, capacity of an isolated spherical conductor. अब टॉपिक स्टार्ट है, यहां से आपका पहली डेफिनेशन यही है, यहीं से चैप्टर स्टार्ट होता है। देखिए, capacity of an isolated spherical conductor, capacity मतलब capacitance, capacitance ही लिख दो, capacitance of an isolated spherical conductor, spherical conductor, गोलीय संधारित्र, विलगित गोलीय चालक, विलगित गोलीय चालक की धारिता। जरा इस पहले इस शब्द का मतलब समझें, आइसोलेटेड क्या होता है। आइसोलेटेड का मतलब होता है जब किसी conductor को हमने चार्ज दिया तो चार्ज पूरे conductor में यूनिफॉर्मली फैल जाए, वो आइसोलेटेड होता है, ठीक है। स्फेरिकल आप जानते हैं, एक ये स्फीयर है, ध्यान से समझिएगा, एक ये स्फीयर है, हमने इसको प्लस क्यू चार्ज दिया, तो प्लस क्यू चार्ज चूंकि चालक है, conductor है, अभी हमने कहा conductor में जब चार्ज देते हो तो चार्ज यूनिफॉर्मली इसके पूरी सरफेस में फैल जाएगा और पूरा का पूरा चार्ज कहां कंसिडर किया जाएगा, उसके सेंटर पे रखा हुआ। जैसे हमारी बॉडी का सेंटर ऑफ मास कहां होता है, हमारी नाभि होती है, ठीक है। अब आपको अगर इस नाभि के बल ऐसे खड़ा कर दिया जाए ऐसे, और पूरी बॉडी में मैं दस दस ग्राम पार्ट रख दूं, पचास किलो और रख दूं, तो पूरा का पूरा जो मास होगा कहां माना जाएगा, सेंटर पे। जबकि वो यूनिफॉर्मली पूरी बॉडी में फैल गया है, तो ये यूनिफॉर्मली फैला हुआ है, लेकिन माना कहां जाएगा, सेंटर पे। अब यहां पर सेंटर माना गया और इसकी रेडियस हो गई ए, ये इसका इलेक्ट्रिक फील्ड होगा, इस प्रकार से इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट करेगा ये ऐसे डॉटेड। ये पूरा सेंटर कहां पे चार्ज को माना जाएगा, ये सेंटर पे रखा हुआ ये माना जाएगा। अब जरा समझिएगा, हमें निकालना कहा capacitance, हमने फार्मूला पढ़ा है Q is equal to C is equal to Q upon V, तो क्या निकालना पड़ेगा, V, पोटेंशियल निकालना पड़ेगा। किसकी वजह से, चार्ज की वजह से। कहां पर, सरफेस पे, कितनी दूरी पर, ए दूरी पर। और तो आपको बताया गया है potential due to point charge, कि अगर कोई चार्ज यहां रखा हुआ है और उसे आर डिस्टेंस पर पोटेंशियल निकालना है तो V is equal to होता है one upon four pi epsilon naught Q upon R, ये आपने पढ़ा है। तो आप पहले निकालेंगे the potential on the surface of sphere, potential on the surface of sphere क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि मुझे यहां रिक्वायरमेंट है potential on the surface of sphere, on the surface of sphere V is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon A। ये पोटेंशियल हो गया, यानी इस, अ, चालक के सरफेस पर वैद्युत विभव V निकाल लिया हमने। अब आपको capacitance निकालना है, तो capacitance ऑफ स्फीयर जब निकालेंगे, capacitance ऑफ स्फीयर, तो <coughs> C is equal to क्या होता है, बार बार गलत लिख जाता हूं, Q अपान V, तो V का मान रख दो उठा करके, तो Q अपान V की वैल्यू क्या हो जाएगी, देखो Q ऊपर है और four pi epsilon naught into A नीचे है, तो आएगा Q upon four pi epsilon naught into A, तो Q Q कट जाएगा, ये ऊपर जाएगा four pi epsilon naught into A, तो ये C निकल के आया।
यानी आपने क्या देखा कि सी प्रोपोर्शनेट ए, इसका एरिया यानी इसका रेडियस जितना ज्यादा होगा इसकी कैपेसिटी उतनी ही ज्यादा होगी। भाई हमारा जब सर इसका एरिया जितना बढ़ता जाता है हमारी कैपेसिटी उतनी ही बढ़ती जाती है। ये सिंपल सी बात है। हमारी चार्ज स्टोर करने की जो कैपेसिटी है वो किस पर डिपेंड करती है, हमारे रेडियस पर डिपेंड करती है। तो सी प्रोपोर्शनेट ए, इसकी यूनिट तो फैरेड होगी। अब एक बढ़िया सी चीज हम बता दें, देखिए ध्यान से कि क्या किसी कैपेसिटर को, सॉरी कैपेसिटर बाबा बोल रहा हूं, क्या किसी spherical conductor को की जो कैपेसिटी है वो एक फैरेड हो सकती है? एक फैरेड इसकी कैपेसिटी पॉसिबल है। देखिए एक नोट समझ लीजिएगा, नोट नंबर वन, अगर हम इसी स्फेरिकल कैप लेते के जो conductor और इसका सी क्या लिखते, वन फैरेड लिख देते। अगर मैं लिख देता तो क्या होता, एक सेकंड, इसका वन फैरेड लिख देता तो सी इज इक्वल टू क्या होता है, four pi epsilon naught into A. C आप लिख रहे हैं वन, इसकी वैल्यू क्या होती है, देखो one upon four pi epsilon naught की वैल्यू पड़ी है nine into ten to power nine. तो जब फोर पाई एप्सिलॉन नॉट निकालोगे तो ये पलट जाएगी value one upon nine into ten to power nine. तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, one upon nine into ten to power nine into A. तो यहां से ए की वैल्यू क्या निकलेगी, nine into ten to power nine metre. यानी अगर किसी conductor को एक फैरेड कैपेसिटी के बराबर चार्ज देना हो तो उसकी ये रेडियस होनी चाहिए। अब ये कितनी बड़ी रेडियस है जरा समझिएगा। अगर मैं इस रेडियस की तुलना अर्थ की रेडियस से कर दूं तो इसकी रेडियस तो आई है nine into ten to power nine और अर्थ की तकरीबन six into ten to power six होती है, तकरीबन चौंसठ सौ किलोमीटर होती है यहां पर, चौंसठ सौ किलोमीटर, एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच छः, six point four into ten to power six के आसपास होती है। तो ये आएगा थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, ये one point five into ten to power three, यानी ए इज इक्वल टू पंद्रह सौ आर ई। यानी अगर किसी spherical conductor को एक फैरेड कैपेसिटी उसकी है तो उसकी रेडियस अर्थ की रेडियस की पंद्रह सौ गुना होना चाहिए। अब कल्पना करिए वो conductor रखोगे कहां, किस अलमारी में रखोगे? पंद्रह सौ गुना अर्थ की रेडियस के बराबर वो है, उसको कहां यूनिवर्स में रखोगे? तो जो भी कैपेसिटी दी हुई होगी आपके न्यूमेरिकल में या जो दी जाती है conductor को, वो माइक्रोफैरेड पिकोफैरेड में होती है। जैसे वन माइक्रोफैरेड One microfarad ten to power minus six farad होता है। One nano farad ten to power minus nine farad होता है। One pico farad ten to power minus twelve farad होता है। तो इतनी आप वैल्यू दे सकते हैं। एक फेरेड किसी की कैपेसिटी नहीं हो सकती है, अदरवाइज उस conductor का साइज आप कल्पना करिए, अर्थ की साइज का तकरीबन तकरीबन डेढ़ हजार गुना होना चाहिए। वो conductor आप रखोगे कहाँ, वो उतनी बड़ी अलमारी कहाँ बनेगी, आप सोच सकते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका किसी conductor का कैपेसिटी कैसे निकालेंगे। अब एक आता है कैपेसिटर, ठीक है, इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे। थोड़ा टेक्निकल चीज है ये, मतलब मैथमेटिकली जो आप प्रूफ करोगे वो टेक्निकल नहीं है, लेकिन बेसिक कंसेप्ट अगर समझना चाहोगे तो टेक्निकल है। Okay, next in the next video. Okay, thank you.